हलो फ्रेंट्स आज में इस डिजाइन का जो कि बहुत इजी है वीगनर्स के लिए भी बहुत असान और बहुत संदर डिजाइन है बना सकते हैं आराम से और सीख भी सकते हैं और यह बहुत थोड़े से ओन में बन गया है आपका 50-60 ग्राम बन गया है तो चलिए बनाना शुर कि मैं इसको इधर से करना हां फिर इसको यह करके ले जाना हां फिर इसको यह से खिच लेना है ठीक है है मैजीक लिओो हुगया एज है हम तीज tobतियों है रधर संद्षिक करना मितलब 2 double crochet और 2 chain ऐसे हमें 6 टाइम बनाने है यह दो बन गया चार बर और बनाओ गया से एक दो चेन फिर यहां पर दो दो का पेर करना है double crochet का तो एक double crochet और यह दो डोड़ गया तो तीन बन गया एक दो तीन इसी तरीके से तीन और बनानों यह छे बन जाएंगे कोई छे बनाते हैं आपको दिखाती हूं यह दिखें हमारा six times हो गया है एक दो तीन चार पांच छे हो गया है आप मैं क्या करना दो चेन लोगी एक चेन दो चेन है अब यहां तीन चेन जहां लिया था इसमें हमें slip note से इस तरीके से जोड़ देना है ठीक है बराबर हो गया ह हमारा सब फिर से अब हुमें slip note से ही एक और इसमें आना है इसमें करके इस वहले gap मैं slip note से ही आहते है पिस तीन चेन एक दो तीन चेन्ड फिर इसमें अब 200 कृश्य अब है ठीक है तो हरा क्यों परिंद एक हो मेश्वाल खेंद है वत्यों टुद्र प्रिंद के निहें थायर से हैँ एह एक एक तीन फिर दॉचैन् फिर नेक्स्ट गैप में दॉचेन नेक्स्ट गैप में तीन नग्रस्ट स्ति एक क्लोश्चा, तो धुल गोश्चा और ये तीन क्लोश्चा है जितने गयअप है वह सबने अब तेन दस हमने आगढ़ करें कर लिए फिर से हम दो चेन रहे जोड़ना है इस तीन जहां है यहां पर हम कि ऐसे स्लिपनोट कर लेना है अब हम एक दो तेन तीन चैन चेन के बराबर दो एक्स्टर चैन है यह यह टोटल हमें पांच चैन होगे अब इस वाले डाप में दो के गैल में तीन करोशें करना है मि क्का दीछ ये जंता है लुअ कि चैन सब्सक्राइब कर स्कुर्प्स ऐसे टीन द्रोष्या करोंगा, तुछ के बाद है, पिरेंगा थेया दोचन की नग में हैं तुछ करना है। आधे तोचन का गया है, पिरेंगा रहां है fruit, है बहुत हुआ चौन कलए खौद है uh कि दू और यह तिन थे फिर चैन फिर 2 चैन एक चैन फिर पर सूरीजग किया था इसके पहले फंदे में हमें इक डवल पर कर लेना थिस हो से दो चैन और फिर इस वाले तीन दो चैन के गेप में नहीं कि अमें तिन दाप फिर से दिखा देती हूं कैसे करना है पहले तो यहाँ पे हमने जहाँ पर पे इस जोड़ा पास्चेन बना लिए यह फिर दो चेन ले लिया उने टूटल पाश्चेन होलिया इसमें तीन चेन इक डबल क्रोश्य के बारावर दो चेन जो हम एक्स्ट्रा रहे थे फिर गैप मे यह उसे हमने 3 Z ए लिए दो चैने कर इस के ऊपर हमने एक डबल ग्रोश्य कर लिया अब यह तिर्चा लेना है हमें इसलिए ऐसे कर रहे हैं तो पूरा राउन वैसे करते हुए जाओंगी मैं पूरा कंप्लेट करके आपको दिखाती हूँ देखें करें नें हम नहीं बना लिया love Fach' पहले दो चैन करना वही है र्यों से स्लिपनोट से जोल लेना है इस तरह से पांच चैन एक दो तीन चार पांच ठीक है उसके बाद हमें यह पहले वाले तीन चैन के तीन डबल क्रोश्या के पहले वाले फंदे में हमें एक डबल क्रोश्या बनाना है जैसे हमें पिछली के नाँ में एक तीन डबल क्रोश्या करना में तो है फिर से हमें दो चैन सिमट लेना है एक चैन डो चैन फिर अकेले का डबल कोश्य बनाया था इस पर भी हमें एक डबल कुरोश्य बनाना हो फिरसेर्फ दो चेन चेन दो चेनच है सबसेये टीन क्रेस्याकNat यहाँक्र है है पहले वाले डबल कोश्या के फंदे पेड़ अध़21-2 चेनच केबद फिर से 2 chain फिर यह एक अकेला एकलोता यह लिया था हम ने इस पर 1 double crochet ठीक है फिर से 1,2 chain फिर यह तीन double crochet के पहले वाले फंदे पर ठीक है आसान है थोड़ा धैन दे तो समझ में आ जाएगा फिर 2 chain और फिर से इस gap में 2 chain के gap में इस दोनों के लिए यहां पर हमें 3 double crochet लेगा है 1 ताब कोश्या 2 तो मिं और तीरी कोश्य दो चल के लकाए मुझें बना रहा है जाँ इसमें इसभे पिर से हमें युप बनाने हैं और बूप के लिताे हैं यही पैटर्न हमारा चलता रहे इसमें हमें तीन डवर प्रोश्य बनाना था दो और तीन फिर दो चल लेकर इसमें हम करेंगे यहां पर हमने जोड़ा था जोड़ा हमने तो पांच डबल क्रोश्य बनाया जिसमें तीन डबल क्रोश्य गवरा दो चैन गैप के लिए फिर तीन डबल क्रोश्य के फर्स्ट वाले में हमने एक डबल क्रोश्य बनाया फिर दो चैन लेकर यह जो दो चैन का गैप लिया था हम देखाती हूं देखे हमने इतना बना लिया फिर अमाइब ? प्रसे मैं यहां दो Alfive लूँगे और यह पाँस जेन वाज से तीन चैन काउंट करके यहांज पे इसमें हमने विश्ण कर लेजा है यह ते सरे अम विश्ण सपर्इम में पासवाइं ठीन चार पांच हो गया तो longtemps ही वाले इस वाले पले एक डबाक्रोशऑ रवर क्रोशऑ मुप्र तीन ने हमें इस खूड़ ह mistaker व्र पाली दोड्म यह करें की ध्यक्य आइब यह दुर्व भाड़ वादयें, पुर्त कहते हैं, दोड़ क्रॉशियballs, इस ऐस्तौन द्वर क्रॉशिय Untie Do, ठीक है फिर से दो चेन फिर इस तीन डबल क्रोश्य के पहले वाले फंदे पर हमें एक डबल क्रोश्य बनाना है ऐसे ही पैटरन हमें जितना बड़ा चाहिए उतना बड़ा हम बना सकते हैं फिर यह हो गया अब इस गैप में हमें तीन डबल क्रोश्य करना है एक दोब कुछो जो अर ये तेन ऩो फिर से 2 च profit लेकष इस वाले ड्ब कुछो और थीन द्भश को फिर ने रिए एस चुछो पडाते द्याप में हम तीनिक करनेदेखें तो ना एक हमारे आकेयले निक जू वा तो नहीं है सब तो लेंगे तुर नजदी को जाएगा ठीक है उसके ग स्टों क यहां जोड़ पांच gek्डा把 टे वहिए यहां जोर से जोरेंगे आपा चीन भूरोशे बनाएंगे इस पर यॉयंद एव से लिफुर फुम्पशिर भड़ जिए का दितने इस उसाव चाहिए हमारा चार हो जाया दो इसी तरीके से हमें जितना बड़ा चाहिए उतना बड़ा बना सकता है यह देखिए हमने जतना बड़ा बनाना था उतना बड़ा बना लिया है यह मैंने देखिए कितने सारे ब्लोक्स बना ऐसे छोटा भी बना सकते है ऐसा कुछ नहीं है तो मैंने यह देखिए जो यह हमारा यह आते आया है यह यह ऐसे आया है देखिए तो यह मैंने जो डबल क् कितने सार हुए देखें एक दो तीन चार पाँच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारह तेरह और यह 14 मैंने डबल क्रोशिया और यह गैप हुआ है इसके और इसके बीच में सब में ऐसा ही है अब इसके आगे बताती हुमें अब तक तो हमने यह दो चेल लेकर यहाँ पर डबल साथ चेंज है कि आप हमारा पैटर्ण थोगा जो रहा है डिजाइन त्लिक्ट तक तो हमने बना लिए है अब ऐसे फंदा लेंगे और जहाथ तीन चेंड करने है यहाँ पे हमें ऐसे डबल क्रोशिया बना लेना है इसलिए बनाया मैंने कि हमें इसमें ही अब डिजाइन न जाते फिर हमें पीछे कैसे चाहिए इसलिए हमने ऐसे किया है यहां हम दो दबल क्रोश्य बना लेंहां जा इसे में यह 3 के बादवाले जुग य था न सी अब हम दो चेन एक चेन दो चेन अब इसको स्किप करना है यहां पर हमें 3 में 2 matte 2 a 2 के और 3 अरूज को से led एसब्रेट करना है यहां पर को से एक खंदे को हमें स्किक च्प करते जाना है एक ब्लोक को और ब्लॉक को स्कित करेंगे तो दो के जरूर लेंगे फिर देखिए इसको स्किर किया हटा आया छोड़ा हमने अब फिर से इसको छोड़ंगे और यहां बनाएंगे मतलग काफ से एक एक जो जाली है उसको छोड़ते जाना है और दूसरे वाले जाले में तैन दबल क्रोशे बनानार जोड़ाना यह देखें इस तरीके से तुछ हमें बनाना है तो यह तक आप बना के दिखाते हूं कि फिर कैसे हमें चेंज करना है ठीट है यह हमने एकल एक स्किप करके मपना लिया है यह दो चिणन ले लिया यह रहे है अश्व हिसे ऑफ हमों और दोछ सिर्व मैं आखे आज देखाती हूं क्या हम decision मेणा के ठीटेए बना democratic ही सेम करना 1993 है टोटल हमारा कितना बन गया ब्लॉक एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ अगर आप छोटा बनाएंगे तो यह ध्यान में रखें यह जो ब्लॉक्स बनाएंगे ना वह थोड़ा सम बनाएं ताकि यह थोड़ा यह गैप छूट जाए थोड़ा काउंट कर लीजिया ठीक है जैसे मैंने 14 यह डबल क्रोश्या वाला खाने बनाए थे तो कितने सारे यह गैप हो रहे हैं एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस एक आरा बारा तेरा चौधा पंद्रा गैप है तो अभी छूट पाएगा तो इसलिए आप जब यह बनाए ख़ोटा बनाए तो यह जो गैप वाला है ना वो थोड़ा भी सम होना चाहिए और यह जो डबल क्रोश्या होगा वो यह यह आपका सम होना चाहिए ठीक है तो आपका यह बैठ पाएगा पैटन अब देखिए अब हमें यहीं से टर्न करना है क्योंकि हमें यू लेके जाना है तो एके खाने को ही हम बनाएंगे इस तरह से हमें टर्न करके अब इसमें हमें स्लिप नॉट से आगे बढ़ना है ऐसे स्लिप नॉट यू ले लिया हो गया स्लिप नॉट फिर से हमें यहां एक दो तीन चैन अब इसी में दो डबल क्रोश्या कर लेना है एक तो तीन चैन वाला डबल क्रोश्या ह ही और दोज़ मुझ फिरू ऑप इसमें हमें घेप अब चोड़ना नहीं है तो जोगी वी गैप है उसमें हमें इस तरीके से तीन तीन डबल क्रोश्या कर लेना है बीच में दो चेंड लेना है फिर इस गैप में तीन डबल क्रोश्या एक डवर क्रोश्या बहुत इजी पैटर्न है मैंने तीन चार ऐसे बनाए है जो कि बहुत इजी पैटर्न है बिगनर्स के लिए यह देखे फिर से मैं यहां तक करके आपको दिखाती हूँ पहले वाले में आठ था एक दो तीन चार पांच शेशाफ आठ नेक्स्ट वाले में साथ होगा देखे दो तीन चार पांच शेशाफ ठीक है फिर से वही करना है हमें ऐसे पलट कर और स्लिपनोट से पहले इस गैप में जाना है इस तरीके से इस वाले गैप में जाकर फिर तीन चेन ले लेना है और फिर वही दो डवर क्रोशेर शुरुआत के तो बनेंगे ही ठीक है ऐसे ही करते करते हमारा अभी साथ हुआ फिर छे होगा फिर पांच चार तीन दो एक तो एक तक पुरा बना के आपको दिखाती हूं है यह देखे इतना हमने बना लिया एक पे आ गया हम अब यहां पे एक चिलने ना है और इसको कट कर D कुंद है इसका ये हो गया है यह तक है यह यह गया है इसका भी और को अब पलाशा сл Nep यह चुपा लेगा ठीक है यह हमेरा कंप्लेट हो गया अब ऐसे ही हमें इस साइड भी फ्रंट का साइड है इसमें हमें बनाना है यह अब इसमें बनाना है यह वाली कली में इसको हम पहले इस तरीके से यह लेनेंगे अब इसमें देखिए तीन डवल क्रोशय के बाद जो यह था ना क्योंकि इसमें ही हम बनाना शुरू किया है यहां से यहां से यह वाला यह तो यहां भी हमें यहीं से शुरू करना है तो हम यहीं पे हमें इसमें एक दो तीन कर लेंगे इसमें हमें तो डवल क्रोश्य करना है ठीक है तीन डबल क्रोशिय के जेस्ट बगल वाले में जो यहां एक डबल क्रोशिय किया था इससे यहां में शुरुवात करने हैं फिर दो चेन एक चेन दो चेन और फिर से एक स्किप करना है और यहां पर करना है प्रश्राइब जैसे हमने इसमें किया वैसे ही हम इसमें भी पहले आठ ऐसा बनाएंगे ब्लॉक्स उसके वह साथ शे पाच ऐसे करके होता जाएगा फिर यहां से यहां तक बना लेंगे उसको एक तक जाएंगे यहां तक जाएंगे कट कर देंगे फिर से यह बनेगा तो एक दो तीन चार पांश छे चे कली है हमारा पुरा यहां से मिलाके तो मैं पूरा बना के आपको दिखाती हूं बहुत प्यारा डिजाइन बहुत आसान डिजाइन है तो फ्रेंस इस वीडियो को लाइक और शेयर किजेगा अगर मेरे चै रहे हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा और डिजाइन जरूर बनाईएगा धन्यवाद